यहां पर यह जिम्मेदारी हमें प्रदेश अद्देख आदेश गुपते जी का नेत्रूत संगधन महामंत्री सिधारतन जी का मार्द रसन हम लोग आज 20 दिन हो गया है यहां पर भोजन वित्रन करते हुए दुपहर का भोजन और राच्छरी का भोजन का वित्रन हम लोग औ और आपको पता है LNJP होस्पिटल जो कोविड है जिसने यहां पर कितने लोगों ने कितनी परिसानी को यहां पर किस प्रकार से जहला है अपनों को कितनों को खोया है LNJP और इसके सामने पारकिंग है यहां पर भी कोविड सेंटर बनाया हुआ है यहां पर जो कोविड प बंद हैं घर पर कोई बनाने वाला नहीं परिवार यहां पर एडमिटे परिवार के सदे से बाहर यहां फुटपातों पर लेटे बैठें तो उन सब के लिए भोजन की विवस्ता हम लोगों ने भार के जनता पार्टी के नित्रुत में प्रुवांचर मोर्चा यहां कर रहा ह वैसे यह दाइत्व बनता था दिल्ली की राजी सरकार का लेकिन ऐसा मुखमंत्री जिसे कहते हैं कि उसे कोई जनता का से कोई लेना देना नहीं है इसे सिरफ तर्क वितर्क करके बातों को पूरा करना अपनी बातों से यूटन मारना उसकी परवर्ती है लेकिन आज उसकी इसी परवर्ती ने दिल्ली को समसान बना दिया हजारों लोगों की यहां पर जाने गई है उन्होंने अपनों को खोया है लेकिन अभी तक भी आप किसी भी सड़क पर किसी भी होस्पिटेल किसी भी समसान पर किसी भी मदद की जगे पर पूरी दिल्ली के अंदर आप घुमेंगे आपको केजरिवाल सरकार का ना तो कोई मंत्री मिलेगा और ना ही कोई विधायक मिलेगा कितने बड़े सरम की बात है जनते तराहिताई कर रही है जनता अक्षिजन के बिना दम तोड़ा बैड नहीं मिल पाए कितनी मुसीबितों का सामना कि हम लोग यहां पर साक्षी है यहां खड़े रहते थे देखते थे तो सुबह कितनी कितनी बोड़ियां जाती थी कितना किस प्रकार से तकलीफे पीड़ा हुआ करती थी लेकिन इस मुख मंत्री को कोई सरम नहीं है निरलज निरलज मुख मंत्री है यह इस व्यक्ति को इतनी सरम नहीं है कि दिल्ली के अंदर आज लाखों के उसमें लोगों ने किस तरह के से जातनाओं को और अपने जीवन को कमाया है कोई सरम नहीं है इनको एक हजार करोड के एड किये इसने अगर उसका 25 परशेंट भी खर्च कर देता है तो आज मिर्तु दर बहुत कम होती दिल्ली की दिल्ली के अंदर जिस समय आक्सिजन के आउट सकता थी तब यह पंजाम में आक्सिजन बाट रहा था और वहां दवाईयां दे रहा था आप वीडियो की रिकोर्डिंग के अंदर इनको देखिए इनके ब्यान देखिए जब यहां पर आक्सिजन दिये एक प्लांट इसने नहीं लगाया एक नया होस्पिटल कोई नहीं बनाया अपने कारिकाल में इस वेक्ती ने एक वेंटी लेटर तक निकरी था बोला क्या हो शकत करेंगे हर चीज को इसने विकाव समझ लिया हर चीज को मैं फिरी कर दूंगा और जंता को जब मर्जी में लुभा के लिए जंता माफ करने वाली नहीं है रहा मंरत में कहा गया है निर्मल मन जन मोही पायो मोही कपट छल छिद्र न भायो परवुराम ने कहा है सरल भिठे वाला वेखती ही मुझे प्राइट कर सकता मेरी किरपा को पा सकता है छल कपट वाले को मैं कभी प्राप्त माफ करते ऐसी प्रवर्ति के लोगों को और ना अब दिल्ली की जनता माफ करेगी जिए केजरी वाल जिनके दम पर गद्धी वेठा है वो सब लोग किस तरीके से यहां पर बिलख बिलख के रोए हैं बिलख बिलख के अपने लोगों होया है इस मुख मंत्री को इसका परिणा काम भुगतना पड़ेगा और दिल्ली की जनता ही उसका रिजल्ड देगी आने वाले समय में यह गद्धी पर नहीं रह पाएगा बिनाशकारी मुख मंत्री दूर्त मुख मंत्री जूट बोलने वाला मुख मंत्री इतना उसके बाद भी मक्कारी की इतनी हद्ध है कि उनकी कि आखों में आप ट्ली वीजन पर देखिए कोई सरम नहीं है उसके एड में देखिए कोई सरम नहीं है कुटाइज करता स्रफ परचार का माश्टर है हजारों करोलों को ने सिरफ परचार में खतम किया ऐसे मुख मंत्री उसकी जिम्मेदारी बनती थी उसके मंत्रियों की जिम्मेदारी बनती थी यहां पर भोजन बाटने की यहां पर पानी बाटने की लेकिन वो साथ तालों में आराम से विश्राम कर रहे हैं अपने बच्चों को विदेश भेज दिया है कि सब सुरक्षित रहें और आम जंता तलप रहे तो तलपती रहे और मर रही तो मरती रहे एसी मानसिक्ता का मुखमंत्री जिसके घ्रिना आती है जिसके घ्रिना आती है ऐसे मुखमंत्री का नाम लेते हुए भी जो जूट पर जूट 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 बोलता रहा सारी सुद्धाय केंद्र से लेता रहा राशन केंद्र से मुब्द बढ़ रहा है अपनी तरफ से उसकी कोई योजना नहीं है केंद्र के कारियों को अपना कारिय बता कर दुकान चलाता है लेकिन यह जंता अब सब समझ चुकी है और यह जंता माफ करने वाली नहीं है क्याज परिवारों की मदद करके उनकी सेवा करके अपने पापो को कम कर लें, ना तो प्रभू भी नहीं माफ करेंगे और दिल्ली की जिनता ही माफ नहीं करेंगे, जै भारत, जै हिंद और हमारा एक ही उद्देश सेवा ही संगठन है, बारत जिनता पाल्टी का कार करता इस पूरी अपके अंदर हर किरे को मदद में इस प्रस्तिद्य के अंदर भारत्य जंता पाइत करता खड़ा रहा है झाल झाल